Hello friends, I am Chandana and welcome you to my channel Oureducation. तो आज के वीडियो में हम डिस्कस करेंगे from where you can get best history optional IAS notes. अगर आप हिस्ट्री ऑप्शनल लेकर प्रिपरेशन कर रहे हो और आप सोच रहे हो कि आपको कहाँ से नोट्स लेनी चाहिए, क्योंकि ये एक बहुत इंपॉर्टेंट स्टेप होता है। ऑप्शनल सब्जेक्ट हमारे एग्ज़ाम में, मेंस एग्ज़ाम में बहुत मैटर करता है। 500 मार्क्स ऑप्शनल सब्जेक्ट के होते हैं, क्योंकि दो पेपर होता है जो कि ऑप्शनल सब्जेक्ट पे डिपेंडेंट होता है। तो आपको इसकी प्रिपरेशन बहुत अच्छे से करनी चाहिए, आपको इसको थोड़ा भी इग्नोर नहीं लेना चाहिए, करना चाहिए। एंड हिस्ट्री जैसे इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट से अगर आप ऑप्शनल कर रहे हो तो फिर आपको इसकी प्रिपरेशन भी उस अच्छे तरीके से करनी होगी। तो इसके लिए आपको best notes, best study materials लेकर ही अपनी प्रिपरेशन करनी चाहिए। तो आखिर कौन से, कहाँ से आपको मिलेंगे बेस्ट studymaterial और बेस्ट नोट्स, तो इसके लिए आप प्लीज़ इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखना, आपको सारी इन्फॉर्मेशन इस वीडियो में दी जाएगी। Okay, so now let's start. सभी के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है ऑप्शनल सब्जेक्ट सेलेक्ट करना और उस ऑप्शनल सब्जेक्ट का प्रिपरेशन करना वो उससे भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। तो इसके लिए आपके पास एक सही कोचिंग है कि नहीं, आपके, आप उसकी सही से प्रिपरेशन कर पा रहे हो या नहीं, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। क्योंकि हमारे मेंस के टोटल 9 पेपर्स में से जो 2 पेपर्स क्वालिफाइंग होते हैं उन्हें हटाकर जो बाकी 7 पेपर्स जिनके मेरिट काउंट होते हैं, इनमें से 2 पेपर हमारे ऑप्शनल सब्जेक्ट पे ही डिपेंड होता है। 2 पेपर हमारे ऑप्शनल सब्जेक्ट का होता है, सो यू कैन अंडरस्टैंड। और एक एक पेपर कितने मार्क्स का, 250, सो टोटल 500 मार्क्स आपके ऑप्शनल सब्जेक्ट पे डिपेंड करता है। तो ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि आप उसकी प्रिपरेशन बहुत ही अच्छे तरीके से करो, चाहे आपने कोई भी ऑप्शनल सब्जेक्ट लिया हो। तो इसके लिए सबसे पहले आपको बहुत सारी साइट्स नेट पे अवेलेबल है और आप इसमें कंफ्यूज हो जाते हो कि कहाँ आपको बेस्ट नोट्स मिल पाएंगी। तो इसके लिए आप सबसे पहले प्लूटस आईएएस आपके लिए सबसे ज़्यादा बेस्ट ऑप्शन है, क्योंकि यहाँ पे आपको बेस्ट नोट्स प्रोवाइड किए जाएंगे आपके ऑप्शनल सब्जेक्ट के लिए। आपको हर तरह की फैसिलिटीज़ दी जाती है यहाँ पे, अच्छे अच्छे फैकल्टीज़ मेंबर्स हैं जो कि यहाँ पे बहुत अच्छी नोट्स प्रिपेयर करवाते हैं। आप आराम से इसकी साइट पे जा कर के देख सकते हो, इसकी सारी इन्फॉर्मेशन ले सकते हो। इस कोचिंग की सबसे बेस्ट नोट्स आपको यहाँ पे प्रोवाइडेड है। ओके, और साथ ही साथ आपको online Khan market, online Khan market is a hub जहाँ पे आपको सबसे बेस्ट नोट्स और स्टडी मटेरियल्स प्रोवाइडेड होते हैं और बहुत ही लोएस्ट प्राइस में। तो आप अगर बेस्ट नोट्स चाह रहे हो या बेस्ट स्टडी मटेरियल्स चाह रहे हो और आप अपने ऑप्शनल सब्जेक्ट के लिए थोड़ा भी अगर केयरफुल हो तो आपको ये स्टेप बहुत ध्यान से लेना होगा। तो आप यहाँ से जा कर के नोट्स ले सकते हो, क्योंकि बहुत सारे टॉपर्स जो है वो भी इसी कोचिंग को रिकमेंड करते हैं, इन्हीं साइट्स को रिकमेंड करते हैं। उसके अकॉर्डिंग ही मैं आपको बता रही हूँ।
इनकी रेटिंग भी बहुत ही बेस्ट रेटिंग है, बहुत ही बेस्ट रेटिंग मिली है ऑनलाइन खान मार्केट को और प्लूटस आईएएस को भी, क्योंकि यहाँ के जो नोट्स होते हैं वो बहुत ही क्वालिटी नोट्स होते हैं, बहुत ही प्रिसाइज, बहुत ही क्लियर, बहुत ही हेल्पफुल नोट्स होते हैं। UPSC पॉइंट ऑफ व्यू से वो बहुत ही एक्यूरेट होते हैं। अगर आप उससे प्रिपरेशन करते हो तो ज़्यादा चांसेस होती है कि आपकी जो एग्ज़ाम है उसके ज़्यादातर क्वेश्चंस आपको उससे मिल जाएंगे, क्योंकि बाकी जो लोग नोट्स बनाते हैं ऐसे कोई बुक्स लिया या कोई स्टडी मटेरियल्स लिया और उससे नोट्स बना लिए, बट कोई कोई कोचिंग होती है जहाँ पे आपको कोई किसी किसी साइट पे आपको सबसे बेस्ट नोट्स मिलती है जो कि एकदम UPSC के पॉइंट ऑफ व्यू से होता है। तो जो भी हम प्रिपरेशन करते हैं तो ज़रूरी नहीं है कि हम सारा कुछ पढ़ लें, ज़रूरी है कि हम उतना पढ़ें जितना हमारे लिए इम्पॉर्टेंट है। एम आई राइट? तो इसके लिए आपके लिए स-, आपके पास सिर्फ एक ही बेस्ट ऑप्शन होता है और वो बेस्ट ऑप्शन है Plutus IAS। Okay, Plutus IAS में आपको अगर कोई कंफ्यूजन होती है किसी भी कंसेप्ट को समझने में तो यहाँ के टीचर्स आपको हेल्प करते हैं, बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होते हैं। यहाँ पे specialised teachers, faculty members, experienced अच्छे अच्छे मेंबर्स यहाँ पे, तो आपको हर तरह से वो आपकी प्रिपरेशन में सपोर्ट करेंगे। अगर आप कहीं से नोट्स ले लेते हो और अगर आपको डाउट्स होती है फिर आप कैसे पूछोगे, तो ये सारी प्रॉब्लम आपको यहाँ पे फेस नहीं करनी पड़ेगी। तो आप आराम से नोट्स लेकर अपनी प्रिपरेशन भी कर सकते। सो, आखिर हमें अपने ऑप्शनल सब्जेक्ट की प्रिपरेशन कैसे करनी चाहिए, ये पॉइंट बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है हम सभी के लिए कि आखिर ऑप्शनल सब्जेक्ट प्रिपरेशन करे तो क्या करे कैसे। तो देखो, ऑप्शनल सब्जेक्ट आपको मेन सब्जेक्ट के साथ साथ ही प्रिपेयर करने हैं। ओके, ऑप्शनल के लिए भी आपको सेम स्ट्रेटजी रहेगी। सबसे पहले तो आप उस सब्जेक्ट को अच्छे से स्टडी करो, ओके, और प्रिपरेशन के साथ साथ ही आप उसकी नोट्स प्रिपेयर करते जाओ। और ऑप्शनल सब्जेक्ट चूज़ करना बहुत वाइजली से, ज़रूरी नहीं है कि आप जिस फील्ड से हो आप वही ऑप्शनल सब्जेक्ट सेलेक्ट करो। Maybe it sometimes it will be wrong for you. आप ऐसा ऑप्शनल सब्जेक्ट लो जिसमें कि शायद आपको कम टाइम लगे, या फिर अगर आपका इंटरेस्ट हो उसमें तो आप ले सकते हो। बाकी इट डिपेंड्स ऑन यू कि आप बस उसको ऐसा मत ले लो कि आप उसके चक्कर में सारा कुछ स्पॉइल कर दो, बाकी सारा आप नहीं प्रिपेयर कर पाओ। तो आपको अपना ऑप्शनल सब्जेक्ट बहुत ही वाइजली चूज़ करना है और इसके बाद फिर आपको प्रिपरेशन स्टार्ट करनी है। अब प्रिपरेशन स्टार्ट करना है आपको तो आप उसके लिए पहले जो रिकमेंडेड बुक्स होते हैं उसके लिए मैं एक सेपरेट वीडियो बनाऊंगी, तो आप उसकी रिकमेंडेड बुक्स लो, उन बुक्स से आप अपनी प्रिपरेशन स्टार्ट करो। और अब प्रिपरेशन स्टार्ट करना है आपको, साथ-साथ आपको नोट्स भी बनाना है, आपको शॉर्ट नोट्स बनाने हैं, तो आप कुछ बेस्ट रिसोर्सेज ले सकते हो। नोट्स आपको मैंने साइट्स बताऊंगी इस वीडियो में, तो वहाँ से आप नोट्स ले सकते हो, अच्छी नोट्स लेकर और फिर अपनी, अपनी खुद की एक नोट्स बना लो, ओके। और इसके बाद फिर आपको इस सब्जेक्ट की अच्छे से प्रिपरेशन कर लेनी है। फिर उसके बाद जब आपकी प्रीलिम्स ओवर हो जाती है तो उसके बाद फिर से आपको इन नोट्स से एक बार रिवीजन करनी है। रिवीजन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके एग्ज़ाम के लिए और नोट्स भी इसलिए ही प्रिपेयर करते हैं हम क्योंकि हम अच्छे से बाद में रिवाइज़ कर पाएँ। तो आपको फिर अच्छे से रिवीजन करनी होगी, ओके। तो आप एक बार जा कर के इनकी साइट पे विज़िट कर लो। प्लूटस आई ए एस की साइट है plutus I A S dot com और ऑनलाइन खान मार्केट की साइट है onlinekhanamarket.com। यहाँ पे आपको बेस्ट से बेस्ट studymaterial बहुत ही लोएस्ट प्राइस में मिलता है, तो आप आराम से यहाँ जाकर अपनी Preparation कर सकते हो। सो, फिर मिलते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलना। Thank you.